Hello everyone, welcome to all of you Unacademy Let's Crack UPSC CSE। दोस्तों आज कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों में हम टॉकलीजुमैब के बारे में बात करेंगे। जैसे कि आपके हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन है, वैसे ही टॉकलीजुमैब को भी माना जाता था कि it is a life saving drug, but अब कुछ रिसेंट आपके रिपोर्ट्स आई हैं जहां पर ऐसा दिख नहीं रहा है। साथ साथ हम इस करंट जियोपॉलिटिकल सिचुएशंस में क्वाड की कंसीडरेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और इंडिया को मैरीटाइम सिक्योरिटी पर भी ध्यान देना होगा, because border issues, line of actual control के इश्यूज तो आप काफ़ी महीनों से पढ़ ही रहे हो, but now maritime securities also have too much weightage in geopolitical scenarios, तो इस पर भी हम बात करेंगे। साथ साथ आपके कुछ आर्टिकल्स हैं कि लॉकडाउन ना सिर्फ इंडिया बल्कि बहुत सारी कंट्रीज में इफेक्टिव नहीं हुआ है, there is not a too much positive outcomes of lockdown, जबकि कुछ नेगेटिव आउटकम्स से ज़्यादा हैं, तो उस पर भी चर्चा होगी और साथ साथ कुछ अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को भी डिस्कस करेंगे। तो let's start guys. Friends, I am S K Sharma, I have six plus years teaching experience, appear two times UPSC interview, four times UPSC mains exam and also qualified state PSC exam. दोस्तों अनअकैडमी जो कि इंडिया का लार्जेस्ट लर्निंग प्लेटफॉर्म है, it is a one stop learning solution for UPSC CSE, तो don't miss the chance to prepare well. तो अनअकैडमी के साथ आप जुड़कर इंडिया के हंड्रेड प्लस एजुकेटर के साथ यहाँ पर आप पढ़ सकते हो, कंप्लीट प्रिपरेशन आपकी कर सकते हो। एंड अनअकैडमी पर आपके फिफ्टीन थाउजेंड से भी ज़्यादा कोर्सेज अवेलेबल हैं, तो इन सभी कोर्सेज का फ़ायदा आप उठा सकते हो। आप अपनी प्रिपरेशन को अपने अकॉर्डिंग मॉडिफाइड कर सकते हो, जिस स्टेज पर हो, चाहे आप मेंस की प्रिपरेशन करना चाहते हो, प्रीलिम्स की करना चाहते हो, या फिर जिस भी लेवल से आप अपने आपको परफॉर्म करवाना चाहते हो, वहाँ से आप इसे प्रिपेयर कर सकते हो। देखिए अनअकैडमी पर दो टाइप के Subscription है, एक है प्लस Subscription, दूसरा है आइकॉनिक Subscription. प्लस Subscription यानी नॉर्मल Subscription अगर आप एक साल का लेते हो तो ये है फोर्टी नाइन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का। अब इसमें आप एक रेफरल कोड यूज कीजिएगा जो कि है S S L I V, S S live referral code use करो और टोटल forty four thousand five hundred fifty में आप एक साल का कंप्लीट Subscription अब ले सकते हो। साथ ही अगर आप दो साल का Subscription लेना चाहते हो तो वो अब हो गया है, आपका फीस रिवाइज हो चुकी है, तो ये अब आपके सेवेंटी टू थाउजेंड का है, जिसमें आप S S live referral code को फिर अप्लाई कीजिए और दो साल का Subscription अब आप सिक्सटी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड में ले पाएंगे।
और अगर आप बिल्कुल जीरो से प्रिपरेशन करना चाहते हो, that means you are beginner in UPSC CSE, तो आपको यहाँ पर आइकॉनिक Subscription पर जाना चाहिए, जो कि आपके वन ईयर और टू ईयर के कोर्सेज पर अवेलेबल है। आपका एक साल का आइकॉनिक Subscription अभी भी 57,600 का है और दो साल का आइकॉनिक Subscription आज भी आपका 89,100 रुपीज़ का। इनकी फीसें रिवाइज नहीं हुई हैं, ये वही पुरानी वाली फीसें अभी भी वर्किंग है। ठीक है गाइज, और एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, अनअकैडमी ने अब ऑप्शनल सब्जेक्ट्स को अलग से इंट्रोड्यूस कर दिया है। आपको लगभग सारे पॉपुलर ऑप्शनल्स मिलेंगे like PubAd, PSIR, sociology, anthropology, तो लगभग सारे ऑप्शनल आपको यहाँ पर मिल जाएंगे, हिंदी लिटरेचर एंड ऑल। जो आप सारे ऑप्शनल्स यहाँ पर, अगर आप सिर्फ और सिर्फ ऑप्शनल्स के लिए अनअकैडमी को ज्वाइन करना चाहते हो तो वो ऑप्शन भी आपके पास में है। अगर आप ओनली ऑप्शनल करना चाहते हो तो एक अगर आपका ऑप्शनल थ्री टू फोर मंथ्स में कवर हो सकता है तो आप सिक्स मंथ का Subscription ले सकते हो, जो कि 29,500 का है। एक साल के Subscription के कोर्सेज 27,500 में है और वन मंथ आपका 5,000 में है। तो ऑब्वियसली आप अपने ऑप्शनल को, जैसे कि कोई बड़ा ऑप्शनल भी होता है तो मैक्सिमम फोर मंथ्स में कवर हो जाता है, इंक्लूडिंग अगर आप आंसर राइटिंग sessions के प्रॉपर प्रैक्टिस भी करोगे तो भी सिक्स मंथ सफिशिएंट है। तो I think only optional के लिए आपको सिक्स मंथ को प्रेफर कर सकते हो। और अगर आप ओनली जीएस करना चाहते हो, that means excluding optional subject, तो आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट्स को एक्सक्लूड करते हुए आप ओन करना चाहते हो तो यहाँ पर आप 49,500 वाला जो कोर्स है हमारा वो एज इट इज चलेगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसे ज्वाइन कर सकते हो। तो गाइज रिमेंबर that Subscription के टाइम आप SSLIVE referral code को यूज कर सकते हो। It is very very beneficial for you guys. तो लेट्स स्टार्ट गाइज। सबसे पहले बात करते हैं सबसे पहले बात करते हैं आज के एक स्मॉल से टॉक की, जिस पर आपकी काफ़ी बातें हो चुकी हैं ऑलरेडी, तीन दिन से ये न्यूज़ चल रही है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, जो कि टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग के उसे रोकने के लिए काम करती है। It is a watch dog. तो ऐसी कंट्रीज जो आपके टेरर फंडिंग में इन्वॉल्व है, मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व है, उनके अगेंस्ट आपके financial action task force report बनाती है। दो तरीके की लिस्ट बनाती है ये आपके, एक बनाती है ग्रे लिस्ट, जिसमें वो कंट्रीज आती हैं जहां पर आपके टेरर फंडिंग, मनी लॉन्ड्रिंग या फिर कोई भी ऐसी प्रैक्टिसेस हो रही हैं जो कि इंटरनेशनल फाइनेंशियल सिस्टम को खराब कर सकती हैं, तो वो सारी कंट्रीज आपके ग्रे लिस्ट में आ जाती हैं। बट ये कंट्रीज चाहती हैं कि ये चीज़ें हमारी कंट्री में ना हो, उसे कम किया जाए। और दूसरी लिस्ट होती है आपके ब्लैक लिस्ट। ब्लैक लिस्ट में क्या होता है, वो सारी कंट्रीज आती है जो कि टेरर फंडिंग और मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व हैं, साथ साथ इसे रिमूव भी नहीं करना चाहती। That means international financial system को सही करने में इतने ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं है, तो वो कंट्रीज आती है। तो यहाँ पर आपके ब्लैक लिस्ट के अंदर, ब्लैक लिस्ट के अंदर उन चीज़ों को रिमूव भी आपके पाकिस्तान जो है अभी आपके ब्लैक लिस्ट में नहीं आया है, बट डेफिनेटली 27 एक्शन वर्क्स हैं, उनमें से 6 एक्शन वर्क में आपके पाकिस्तान को ट्रैक कर लिया गया है और पाकिस्तान अब आपके ग्रे लिस्ट का पार्ट होगा। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की जो मीटिंग है साल में 3 बार होती है और ये जो लिस्ट हैं आपके स्पेशली ब्लैक लिस्ट, उसमें मेंबर्स को ऐड और रिमूव किया जाता रहता है। तो ये सारी चीज़ें तो ऑलरेडी इस पर काफ़ी बातें हम कर चुके हैं। फिर देखिए अभी की सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम बनी हुई है वो है ओनियन प्राइस हाइक। तो यहाँ पर आपके ओनियन जो है उसकी प्राइस काफ़ी ज़्यादा बढ़ रही है, इवन ये 85 रुपीज़ पर केजी के मार्क को भी क्रॉस कर चुकी है। तो गवर्नमेंट ने क्या किया है, यहाँ पर आपके कुछ स्टॉक लिमिट्स को लगा दिया है, कुछ स्टॉक लिमिट्स को आपके लगा दिया है। जैसे कि आपके 5 टन जो स्टॉक लिमिट्स होगी वो कर, कर सकती है कुछ ऑर्गेनाइजेशंस, और अगर आपके कोई रिटेल सेलर है तो वो यहाँ पर 2 टन तक प्याज को स्टोर कर सकता है। तो इससे क्या होगा, आपके जो अननेसेसरी होल्डिंग ऑफ ओनियन हो रही है वो नहीं होगी, कालाबाजारी थोड़ी कम हो जाएगी और शायद आपके प्राइस थोड़ा सा यहाँ पर ठीक हो सकती है। तो एक तो यहाँ पर स्टॉक लिमिट लगा दी गई है, साथ साथ इंपोर्ट में भी थोड़ा सा इजी रूल्स को फॉलो किया गया है। तो खासकर ईरान और इधर के एरिया से हमारे पास प्याज आ जाएगी तो डेफिनेटली जो प्राइस के प्याज के जो प्राइसेस बढ़ रहे हैं वो थोड़े से कम हो जाएंगे और ओवरऑल हम महंगाई को यानी इन्फ्लेशन को कंट्रोल कर पाएंगे। बट अब देखिए ये जो प्याज का इशू है ऐसा नहीं है कि पहली बार हुआ है, पहले भी आपके कई बार ऐसे इश्यूज आते रहे हैं। तो मेनली हमें यहाँ पर अभी देखने की ज़रूरत ये है कि ये जो प्राइस के प्याज के प्राइसेस हैं ये किस रीज़न से बढ़े हैं, गवर्नमेंट इन्हें कैसे कंट्रोल कर सकती है और गवर्नमेंट किस तरीके से इसे इंटरवेन करेगी, किस तरीके से इन इश्यूज को सॉल्व करेगी। तो एटलीस्ट ये सिर्फ एग्जाम्पल हो सकता है कि सिर्फ आपके प्याज का हो, बट आपको इससे ओवरऑल जो महंगाई बढ़ती है उसे किस तरीके से गवर्नमेंट कंट्रोल कर सकती है, क्या क्या नॉर्म्स एंड रेगुलेशन का इम्पैक्ट कर पड़ता है, वो सब हम यहाँ पर जानेंगे। जैसे जस्ट फॉर एग्जांपल आप अभी देख सकते हो कि जो इसेंशियल कमोडिटी एक्ट है 1955, उसे आपके प्याज से हटा दिया गया, प्याज को एसेंशियल कमोडिटी एक्ट के अंदर नहीं रखा गया अभी। तो इस वजह से आपके जो एक प्राइस होती थी ओनियंस की वो लिमिट हो जाती थी कि एटलीस्ट गोडाउन्स में इतना प्याज रखा हुआ है तो वो आपके यूज़ लिया जा सकता है। बट अब एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में तो हमारे प्याज है ही नहीं, तो डेफिनेटली मार्केट क्या होगा, इसकी होल्डिंग कर लेगा और प्राइस को अननेसेसरी फ्लक्चुएट कर सकता है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर देखी जा सकती है। तो देखिए डिटेल में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। जैसे कि देख सकते हो आपके ओनियन के प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गए हैं।
आपके 83 रुपीज़ पर केजी तक पहुंच गया है चेन्नई में, वहीं मुंबई में इसकी हालत 97 रुपीज़ पर केजी तक है। तो देखिए अभी लगभग एक महीने पहले आपके पार्लियामेंट में एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट 1955 में कुछ चेंजेस किए गए, अमेंडमेंट किया गया, जहां पर आपके ओनियंस को बाहर निकाल दिया गया एसेंशियल कमोडिटी से, ठीक है, जबकि आपके potato, edible oils, oil seed, pulses, इन सभी को एसेंशियल कमोडिटीज अभी भी माना गया है। तो डेफिनेटली स्टॉक लिमिट्स यहाँ पर चेंज होंगे। और साथ साथ दूसरी प्रॉब्लम ये है कि पहला तो एसेंशियल कमोडिटी एक्ट के से बाहर हो गई, इसका भी नेगेटिव इंपैक्ट पड़ा प्याज पर। दूसरी बात यह है कि हमारे यहाँ पर खरीफ की जो क्रॉप हुई थी, आपके ओनियंस में जो खरीफ की क्रॉप हुई थी, वहां पर हैवी रेनफॉल की वजह से नॉर्थ कर्नाटका की पूरी फसलें खराब हो गई। तो खरीफ की क्रॉप में आपके हैवी रेनफॉल हुई और पूरी जो फसलें थी हमारी खराब हो जाती है, क्योंकि मेनली हम जो प्याज है तीन सीजन में ही उगाते हैं। एक है हमारे पास खरीफ सीजन जो कि जून जुलाई में आपके बीज बोए जाते हैं, दूसरा है आपका लेट खरीफ सीजन जो कि सितंबर में बोए जाते हैं, और थर्ड वन है हमारा दिसंबर वाला सीजन, और फिर बाकी आपके दिसंबर में रबी का सीजन भी आ जाता है। तो ये इन चीज़ों में मेनली सिर्फ और सिर्फ आपके पास रबी की क्रॉप ही एक ऐसी क्रॉप होती है जिसमें सबसे कम मॉइस्चर होता है और जिसे आप स्टोर कर सकते हो, नहीं तो बाकी जो प्याज है वो ख़राब हो जाती है। ओनली एंड ओनली रबी की क्रॉप वाली एक ऐसी प्राइस है, क्रॉप है जिसे हम स्टोर कर सकते हैं और लंबे टाइम तक प्रोक्योर कर सकते हैं। तो यहाँ पर अभी मॉइस्चर कंटेंट ऑब्वियसली खरीफ क्रॉप में ज़्यादा है, फिर काफ़ी हैवी लॉसेस भी हो गए हैं, तो मार्केट प्राइस इनका बढ़ना ही था। और क्या प्रॉब्लम हुई यहाँ पर आपके, देखिए heavy rain in September not only destroyed the new crop in Karnataka but also took a toll on stored onion. तो जो हमारे एक तो हैवी रेन हुई तो सितंबर में जो आपके नई क्रॉप उगनी थी उसे तो नुकसान दिया ही दिया, साथ साथ आपके जो पहले से स्टोर्ड ओनियंस थी, लाइक एमपी में स्टोर्ड थी, गुजरात में स्टोर्ड थी, वो भी हैवी रेन की वजह से, मॉइस्चर की वजह से खराब हो गई। तो ये प्रॉब्लम है। और देखिए सिर्फ और सिर्फ अब हमारे पास महाराष्ट्र ही ऐसा स्टेट बचता है जो कि मार्केटेबल ओनियंस को दे सकता है, थोड़ा उसका स्टोरेज कर सकता है। पर एक तो फसलें खराब हो गई और ऊपर से यहाँ पर स्टोरेज के लॉसेज महाराष्ट्र में भी काफ़ी ज़्यादा हुए। जो नॉर्मल लॉसेज होते हैं स्टोरेज के वो होते हैं ओनली 30 टू 40%, बट अभी इस सीजन में हमारे 50 टू 60% ओनियंस वेस्ट हो रही हैं महाराष्ट्र में। फिर आपके ओनियन का जो कंजम्पशन है वो भी महाराष्ट्र में काफ़ी इंक्रीज हो रहा है।
देखिए शेल्फ लाइफ क्या है, अभी हमारे ओनियन की शेल्फ लाइफ और कम हो चुकी है, क्योंकि अभी जो फसलें यूज की गई थी ओनियंस में उसके अंदर आपके काफी ओवर यूज ऑफ यूरिया था। फार्मर्स ने काफी ज्यादा यूरिया डाल दिया, काफी ज्यादा यूरिया फर्टिलाइजर डाला, तो इससे ओवरऑल जो शेल्फ लाइफ है, जितने टाइम तक वो प्रोक्योर रखी जा सकती थी ओनियंस, वो काफी कम हो जाता है। तो ये भी डेफिनेटली आपके ओनियन के प्राइसेस को बढ़ा देगा। फिर देखिए आपके the national acreage for rabi onion last season was 10 lakh hectare as against 7 lakh hectare of 2018-19। तो ऑब्वियसली आपके जो हमारे पास जो हेक्टेयर कम आपके नेशनल एक्रिएज है वो भी आपके डिक्रीज हो रहा है, लॉसेस भी ज़्यादा हो रहे हैं। तो डेफिनेटली यहाँ पर हमें ये देखने को मिलेगा कि सप्लाई साइड के काफ़ी इश्यूज क्रिएट हो जाएंगे। तो यहाँ पर आपके सप्लाई साइड के भी काफ़ी इश्यूज यहाँ पर क्रिएट हो रहे हैं। तो डेफिनेटली हमें थोड़ा सा डिमांड और सप्लाई में जो मिसमैच है उसे भी कवर करना होगा, बिकॉज अगर आपके एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में प्याज को एक्सक्लूड नहीं किया जाता, बाहर नहीं निकाला जाता, तो शायद डेफिनेटली इतने प्राइस आपके बढ़ने वाले नहीं थे। बिकॉज स्टॉक लिमिट्स जो होती हैं कि इतनी प्याज आपको इतनी कमोडिटीज को प्रोक्योर करना होगा, वो आपके एक तरीके से इन्फ्लेशनरी मेजर्स को कम करने का भी काम करती है। तो जो भी मार्केट में महंगाई बढ़ती है, पर्टिकुलर किसी गुड्स एंड कमोडिटीज की अगर प्राइस हाइक हो रही है, that means demand pull inflation हो रहा है, डिमांड काफ़ी इंक्रीज हो रही है, तो डेफिनेटली हमारे जो स्टॉक लिमिट्स हैं वो एक तरीके से एक्सपोर्ट को बैन करने में काम में आएंगे। प्राइस को आपके जो बढ़ रही है तो डिमांड और सप्लाई साइड के जो मिसमैचेस हैं उसे भी कम करने की हेल्प करेंगे। बट ये अभी हो नहीं पाया बिकॉज एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में से प्याज को एक्सक्लूड कर दिया गया। ये सारी चीजें तो गवर्नमेंट ने अभी क्या किया है, वापस आपके लिमिट्स को इंक्लूड कर दिया है। वापस अब क्या होगा, आपके जो भी होलसेल के ट्रेडर्स हैं वो आपके 25 टन तक ओनियंस को, जो भी होलसेल के सेलर्स हैं आपके, वो 25 टन तक ओनियन को प्रिक्योर कर सकते हैं, अपने पास स्टोर कर सकते हैं। और जबकि जो रिटेल ट्रेडर हैं वो मैक्सिमम दो टन, मैक्सिमम 2 टन तक आपके प्रोक्योर कर सकते हैं। और ये जो लिमिट है डेफिनेटली अब ईयर बाय ईयर चेंज होती रहेगी और काफ़ी चेंजेस यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, तो काफ़ी डे बाय डे ये चीज़ें आपके चेंज होती हुई भी आपको दिखाई देंगी। देखिए अब आपके जो गवर्नमेंट ने इंपोर्ट्स कम किए हैं, जो आपके ओनियन के प्राइसेस को कम करने की गवर्नमेंट कोशिश कर रही है, इसका कुछ पॉजिटिव नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा या नहीं पड़ेगा। तो देखिए सबसे पहले अभी हमारे जो प्याज है, अगर हम ईरान से अदर कंट्रीज से अगर इंपोर्ट करते हैं तो वो ऑलमोस्ट आपके यहाँ पर हमारे आती है थर्टी फाइव रुपीज़ पर के जी में। उसमें अगर ट्रांसपोर्टेशन एंड ओवरऑल कॉस्ट को लगा लिया जाए तो the rate will be around forty to forty five. तो डेफिनेटली जहाँ रेट आपके eighty five KGs, eighty five rupees पर केजीज के प्राइस को पार कर रही है तो उसमें फोर्टी फोर्टी फाइव जो है ये थोड़ा सा आपके पॉजिटिव इम्पैक्ट दिखाएगी और प्राइसेस आपके ऑनियन के थोड़े कम हो जाएंगे। और फिर गवर्नमेंट आपके अभी सोच रही है कि इस टाइम पीरियड पर हमें थोड़ा सा रिलीफ मिल जाएगा और फिर हमारी जो खरीफ क्रॉप है वो जल्दी ही आ जाएगी। तो गवर्नमेंट का यही सोचना है कि ये जो टाइम पीरियड है जब प्राइस बढ़ रही है तब तक इंपोर्ट कर लो, फिर हमारी खरीफ क्रॉप आ जाएगी तो अपने आप वो प्राइसेस को थोड़ा सा कम कर देगी। तो ये सारी चीज़ें आपके देखिए, बट खरीफ क्रॉप की प्राइसेस भी अभी उतनी नहीं हुई हैं जितनी होनी चाहिए थी। तो डेफिनेटली गवर्नमेंट ने कुछ शॉर्ट टर्म मेजर्स को तो निकाला है, बट हमें कुछ लॉन्ग टर्म मेजर्स पर भी फोकस करने की ज़रूरत होगी। तो वो सारी चीज़ें भी हमें करनी चाहिए। तो this is all about the onion prices. Guys आज क्लास सेशन थोड़ा सा लेट हो गया है तो काफ़ी बच्चों को, चलिए कोई बात नहीं। अब टेक्निकल इशू था गाइज आज, ये जो सिस्टम है इसमें आपके रीबूटिंग चल रही थी, सॉफ्टवेयर में कुछ अपडेशंस थे और वो अपडेशन मिनिमम 40 टू 45 मिनट्स का टाइम ले लेता है, इसीलिए क्लास जो आपकी 6:30 पर होनी थी वो थोड़ा लेट हो गई 7:15 पर। बट ओवरऑल बाद में स्टूडेंट्स आकर आपके प्लेलिस्ट में जाकर से वीडियो देख लीजिएगा। चलिए अब एक नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, टोसिलिजुमैब। देखिए हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन, जिसे पहले काफ़ी कहा जा रहा था कि ये ड्रग आपके लाइफ सेविंग ड्रग है, आपके इंडिया के ऊपर भी काफ़ी बातें हुई थी कि इंडिया आपके इसका काफ़ी बड़ा प्रोड्यूसर हो जाएगा, पर फिर डब्ल्यू एच ओ ने ट्रायल्स की और पता चला कि हाइड्रोक्सी क्लोरोक्वीन आपके कोरोना के अंदर कोई ज़्यादा रिलीफ नहीं देती है, डेथ काउंट को काफ़ी कम नहीं करती है। बिल्कुल वैसे ही एक और ड्रग है आपके टोसिलिजुमैब, उस पर भी कुछ रिसर्च किए गए और पता लगा कि ये भी इतनी इफेक्टिव नहीं है। बट हाँ, अभी भी कुछ ऐसे कॉम्बिनेशन है, कुछ ऐसे डॉक्टर्स हैं जो इसे रिकमेंड कर रहे हैं। तो देखते हैं टोसिलिजुमैब जो है वो किस तरीके से आपके इम्पैक्ट करेगी और व्हाट इज टोसिलिजुमैब। तो देखिए यहाँ पर आपके टोसिलिजुमैब जो है वो आपकी ऐसी सेकंड ड्रग है जो कि हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन के बाद आपके काफी हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन ने भी काफ़ी वर्ल्ड लेवल पर प्रेज डेवलप किया, काफ़ी कंट्रीज पर डिपेंड थी, पर फिर बाद में पता चला कि आपके आउटकम नहीं है। वैसे ही टोकिलिजुमैब के साथ भी ऐसा है। टोकिलिजुमैब क्या है? It is an immunosuppressant commonly used for arthritis. जो आपके रूमेटॉइड आर्थराइटिस होते हैं उन सभी में ये काम में ली जाती है tocilizumab. It is a immunosuppressant और इसे मार्केट में एक्टेमा, एक्टेमरा नाम की, की दवाई के नाम से इसे बेचा जाता है। स्विस फार्मा कंपनी इसे बनाती हैं। और पहले ऐसे सोचा जा रहा था कि अगर कोरोना के टाइम पर किसी को लंग इन्फेक्शन हो जाता है तो उस लंग इन्फेक्शन से भी लड़ने में काफ़ी हेल्प करेगा, डॉक्टर्स को इम्यूनिटी डेवलप करने में हेल्प करेगा और ओवरऑल जो डेथ हो रही है कोरोना की वजह से लोगों की वो कम हो जाएगी। इसीलिए से ना सिर्फ अदर कंट्रीज बल्कि इंडिया ने भी इसे मिरेकल ड्रग का नाम दिया था कि ये एक ऐसी चमत्कारी दवाई है जो कि काफ़ी इजी तरीके से, काफ़ी तरीके से आपके, आपके ओवरऑल जो डेथ काउंट है इसे कम देगी, कम कर देगी। तो ये हमारे टोकिलिजुमैब के बारे में कहा गया था। बट रिसेंट आपके डब्ल्यू एच ओ ने कुछ ट्रायल्स किए और पता लगा कि टोकिलिजुमैब इतनी इफेक्टिव नहीं है। बट फिर भी बहुत सारे डॉक्टर्स जो हैं इसे टोकिलिजुमैब को आज भी रिकमेंड कर रहे हैं, because यहाँ पर एक कॉम्बिनेशन है रेमिसिडी आपके रेमडेसिविर और आपके टोकिलिजुमैब का। तो रेमडेसिविर और टोकिलिजुमैब का जो कॉम्बिनेशन है वो अभी भी थोड़ा इफेक्टिव बताया जा रहा है। तो साथ साथ यहाँ पर अभी भी कुछ इमरजेंसी यूजेस के अंदर आपके इसे प्रेफर भी किया गया है, बट अभी भी यहाँ पर कुछ ट्रायल्स होना बाकी है। इम्यूनोसप्रेसेंट है तो ये कुछ केसेस में तो इफेक्टिवली वर्क कर रही है कुछ कॉम्बिनेशंस के साथ में, और कुछ जगह आपके कोई पॉजिटिव सिम्टम्स देखने को हमें यहाँ पर नहीं मिल रहे हैं। और यहाँ पर आपके रे, रेमडेसिविर एक ऐसी पहली ड्रग है जिसे यूएस एफडीए ने अप्रूवल दिया था कोरोना के ट्रीटमेंट के लिए। बट यहाँ पर जो US, US federal drug association है, यूएस एफडीए, उसने केवल और केवल कुछ इमरजेंसी कंडीशन में ही रेमडेसिविर को यूज करने की बात किया था। बट हाँ, इसे काफ़ी डॉक्टर्स ने आपके इफेक्टिव माना है और जो रेमडेसिविर है उसकी एफिकेसी को बढ़ाने में ज़रूर शायद आपके हेल्प कर रही है टोकिलिजुमैब। तो देखिए हम यहाँ पर टोकिलिजुमैब और हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन तो सीन से बाहर जा चुकी है, तो रेमडेसिविर को यूज कर सकते हैं। दूसरा, दूसरी टेक्निक है हमारे प्लाज्मा कॉन्वेसेलेंट टेक्निक, जिसे हम यूज कर सकते हैं। क्या है प्लाज्मा कॉन्वेसेलेंट टेक्निक? क्या होता है कि एक ऐसा पेशेंट जिसके अंदर कोरोना से लड़ने की कैपेसिटी डेवलप हो गई है, उसके अंदर वो एंटीबॉडीज बन चुकी हैं, उस पर्सन की प्लाज्मा सेल्स को निकालकर आपके ए-, एक ऐसे पर्सन में डाल दिया जाता है जो कि कोरोना इन्फेक्टेड है।
तो वहां पर जो एंटीबॉडीज डेवलप होनी है जो कि कोरोना से लड़ने में, इम्यूनिटी को इम्प्रूव करने में हेल्प करेगा, वो बहुत ही फास्ट हो जाता है। खासकर ऐसे लोग जो कि काफ़ी एजेड हैं, हार्ट अटैक और डायबिटीज़ जैसी प्रॉब्लम से ज़्यादा परेशान हैं, उन लोगों के लिए लाइफ सेविंग टेक्निक हो सकती है। हालांकि दिल्ली में हमने काफ़ी सारे रिसर्च किए और अभी भी कुछ क्लियर कट चीज़ें देख लगती नहीं है कि प्लाज्मा कॉन्वेसेलेंट टेक्निक भी हंड्रेड परसेंट फुल प्रूफ है। वहाँ पर भी काफ़ी डिबेट चल रही है, but definitely it can be a alternative for tocilizumab. और तीसरा आपका एक स्टेरॉइड है जिसे बहुत ही सीवियर केसेस में दिया जाता है, जो कि है डेक्सामेथासोन। ये एक प्रकार का स्टेरॉइड है जो कि आपके ब्लड थिनर, हेपेरिन जो कि ब्लड थिनर होता है उसके साथ में भी यूज किया जा सकता है। डेक्सामेथासोन मैथासोन और आपके एक खून को पतला करने के लिए हेपेरिन होती है, इसके साथ में इसे हम यूज करते हैं तो देन आपके ये टोसिलिजुमैब, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन इनकी जगह यूज किया जा सकता है। ब्लड फ्लो थोड़ा इजी हो जाएगा, ऑक्सीजन आपके बॉडी पार्ट तक पहुंच जाएगा और फिर सांस लेने में और एक्टिविटीज में इतनी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये सब आपके अल्ट-, कुछ अल्टरनेटिव्स हैं जिसे अब हम टोसिलिजुमैब की जगह यूज कर सकते हैं। तो इट शुड बी क्लियर। चलिए गाइज आगे एक दूसरा इंटरेस्टिंग एडिटोरियल करते हैं। Good morning everyone. चलिए तो देखिए राइडर्स टू द सी। देखो ये वो टाइम आ चुका है हमारी कंट्री का कि जहां पर हम साइलेंट नहीं रह सकते। दैट मीन्स पहले चलिए हमने नाइनटीन सिक्सटीज़ के टाइम पर एक ऐसा टाइम था कि हमें थोड़ा सा नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की तरफ जाना हमारी एक तरीके से कह सकते हो कि रिक्वायरमेंट भी थी, बट अब रिक्वायरमेंट चेंज हो चुकी है क्योंकि देखिए चाइना जो है वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो चुका है। चाइना आपकी काफ़ी सारी टेक्निक्स को यूज़ कर रहा है, लाइक वो चाइना आपके क्या है सलामी स्लाइस टेक्निक को यूज़ कर रहा है। क्या होती है सलामी स्लाइस टेक्निक? पहले क्या करता था आपके चाइना कि एक पूरा रीजन एक्वायर कर लिया लड़ाई की और पूरा रीजन एक्वायर कर लिया। अब चाइना क्या कर रहा है, अपनी अपनी जहां जहां उसके बॉर्डर लग रहे हैं अदर कंट्रीज से एक एक स्लाइस में एक छोटे छोटे पोर्शन के अंदर एरिया को कवर करता हुआ जा रहा है। तो चाइना आपके हमारे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में आपके सलामी स्लाइस टेक्निक को यूज कर रहा है। वहीं चाइना आपके इंडो पैसिफिक रीजन में टू ओशियन पॉलिसी को फॉलो कर रहा है, टू ओशियन पॉलिसी को फॉलो कर रहा है, जहां पर वो अपना डोमिनेंस बनाना चाहता है पैसिफिक ओशियन पर और आपके इंडियन ओशियन पर। तो यहां पर टू ओशियन पॉलिसी चल रही है। वहीं इंडिया के अगेंस्ट स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स की थ्योरी भी चल रही है आपके, जहां पर वो हमारे चारों तरफ अपने जो भी बेसिस हैं, एयर बेसिस हैं, उन सभी को डेवलप कर रहा है। तो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के कॉन्सेप्ट्स को भी चलाया जा रहा है चाइना के द्वारा। दूसरी तरफ आप देखें तो काफ़ी इकोनॉमिकली और जियोपॉलिटिकली स्ट्रेंथन होना चाहता है चाइना, तो फिर कई आपके बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जैसे प्रोजेक्ट भी उसने चला रखे हैं। तो जब इतना ज़्यादा एग्रेसिव हो रहा है China, not only in land area बल्कि मैरीटाइम सिक्योरिटीज में भी, समुद्र पर भी आपके काफ़ी ज़्यादा ये आपके एग्रेसिव हो रहा है। तो ये एक ऐसा टाइम है जहां पर हमें भी एक अलायंस बनानी होगी जो कि कुछ-कुछ नाटो की तरह ही हो सकती है, हमें भी रिक्वायरमेंट होगी। अब हम नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट जो है ऐसे पॉइंट्स पर नहीं रह सकते हैं। अब हमें एग्रेसिवली और काफ़ी फोर्सफुली आपके जियोपॉलिटिकल सिचुएशंस में हमें इन्वॉल्व होना होगा। और यहाँ पर ऐसी सिचुएशंस का सबसे अच्छा मौका है हमारे पास नवंबर में, जब मालाबार एक्सरसाइज हो रही है, ऑस्ट्रेलिया भी आ रहा है, तो क्वाड यानी कि यूएस, इंडिया, जापान और ऑस्ट्रेलिया चारों देश आपके एक नेवल एक्सरसाइज करने वाले हैं, which is a Malabar exercise, जहां पर टू प्लस टू डायलॉग भी होगा। तो it is a right time to strengthen that maritime security. तो यहां पर ये वो सही टाइम है जहां पर राइडर्स टू द सी, अब हमें थोड़ा सा राइड करने की जरूरत है। तो देखिए जैसे जैसे आपके बॉर्डर कन्फ्रंटेशन काफी बढ़ गया है चाइना का, हिमालयन रीजन में आपके हो गया है, साथ साथ आपके मैरीटाइम डोमेन में भी टू ओशन पॉलिसी से ये सारी चीजें दिख रही हैं कि अब चाइना आपके एग्रेसिव और हो सकता है। और जब से क्वाड करीब आया है तो चाइना आपके रिएक्ट काफी ज्यादा करने लग गया है, क्योंकि क्वाड को देखकर चाइना आपके काफी ज्यादा रिएक्ट कर रहा है। तो डेफिनेटली हमें मैरीटाइम सिक्योरिटी पर भी कुछ डिसीजंस लेने की जरूरत है। अब हमें थोड़ा सा मैरीटाइम सिक्योरिटी को डेवलप करना होगा, बिकॉज आपके चाइना के पास इकोनॉमिक, मिलिट्री और टेक्नोलॉजिकल काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेंथनिंग है, जबकि हमारे इंडिया के पास हम इकोनॉमिकली, मिलिट्री और टेक्नोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इतने सशक्त नहीं है, इतने स्ट्रेंथन नहीं है जितना कि चाइना है। और साथ साथ दूसरी प्रॉब्लम है चाइना पाकिस्तान निक्सस, जिसे हम चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर में देख सकते हैं कि चाइना पाकिस्तान का जो निक्सस है बीच में वो भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज होता जा रहा है डे बाय डे। तो साथ साथ में आपके चाइना हमारी कुछ अदर नेबरहुड कंट्रीज को भी कवर करने की कोशिश कर रहा है, जैसे कि बांग्लादेश, नेपाल, तो वहाँ पर भी हमें थोड़ा फोकस करना होगा। तो it is a right time to strengthen our maritime security, और इसका मौका हमें मिला है मालाबार एक्सरसाइज में। तो मालाबार एक्सरसाइज में हमने इस, हमें इसका मौका मिला है जिसमें आपके अब चारों कंट्रीज आपके नेवल ड्रिल करने वाली हैं। बट देखिए डेफिनेटली मालाबार एक्सरसाइज का मैरीटाइम सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू में हमारा जो बैका, जो कि मेन फोर एग्रीमेंट्स के अंदर है, यूएस के जो मेन फोर एग्रीमेंट्स हैं, जिसमें से तीन हम ऑलरेडी साइन कर चुके हैं, like G I S, M O A, COMCASA and LEMOA. अब fourth one which is a final military agreement with USA, तो उसे भी हम साइन करना चाहते हैं, जो कि आपके जियो स्पेशल मैपिंग हमें प्रोवाइड करवाएगा। कल को कोई भी अगर आपके लड़ाई होती है, वॉर होता है, चाहे वो आपके लैंड एरिया पर हो या फिर आपके हमारे ओशियंस में हो, तो एग्जैक्ट किस लोकेशन पर हमें कहाँ टारगेट करना है, उस टारगेशन के लिए आपके जितने भी यूएसए के सैटेलाइट्स हैं, इक्विपमेंट्स हैं, वो सब हम एक्सेस कर सकते हैं अगर हमारा बैका साइन हो जाता है तो। तो जियो स्पेशियल मैपिंग के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है बैका, तो वो भी हम अब कर पाते हैं। तो काफ़ी सारे सिग्निफिकेंस है मालाबार एक्सरसाइज के और टू प्लस टू डायलॉग के। बट इस जियो पॉलिटिकल सिचुएशन में कुछ प्रॉब्लम्स भी हैं। There are two type of conundrums. One is the same composition. What is the distinction now between Malabar and Quad? कि यहां पर आपके मालाबार एक्सरसाइज और क्वाड दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं। लाइक like अगर हमारी जो एक्सरसाइज हो रही है उसमें हम क्वाड को ज्यादा प्रेफरेंस देंगे या मालाबार को, क्योंकि देखिए मालाबार आपके एक शॉर्ट टर्म एक्सरसाइज हो सकती है, बट लॉन्ग टर्म में इश्यूज को अगर हमें कंटिन्यूअसली चारों कंट्रीज को मिलकर डिस्कस करना है, और जिसकी वजह से चाइना काफी रेस्पॉन्स कर रहा है, चाइना भी काफी डरा हुआ है क्वाड को देखकर, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू पे हमें क्वाड को स्ट्रेंथन करना चाहिए। हाँ, जरिया हमारा मालाबार एक्सरसाइज हो सकता है, बट डेफिनेटली हमें थोड़ा सा और स्ट्रक्चरिंग की जरूरत है। There should be a definite blueprint of Quad exercises. तो जितने भी क्वाड के ऑब्जेक्टिव्स हैं, किस तरीके से वो फंक्शन करेगा, क्या प्रोसीजर्स होंगे, उन सभी का एक डिफाइंड ब्लूप्रिंट हमारे पास होना चाहिए और इसे डेफिनेटली हमें डिस्कस करना चाहिए। दूसरा इशू हमारे पास ये है कि मालाबार आपके 1992 से आपके थोड़ा सा चल रहा है। अगर हमारे पास देखिए, पहले तो हमने नॉन अलाइनमेंट को फॉलो कर लिया, पर अब जैसे ही आपके ऑस्ट्रेलिया आ रहा है और ऑलरेडी आपके इंडिया और यूएसए, इन्हें अब चाइना थोड़ा इन्फ्लुएंस नहीं कर सकता, तो उसके पास दो ऑप्शन बचते हैं, जापान और ऑस्ट्रेलिया। और जापान और ऑस्ट्रेलिया की इकॉनमी कहीं हद तक आपके चाइना पर डिपेंड भी करती है, तो इसीलिए जापान को ट्राई कर रहा है मनाने का, कन्विंस करने का चाइना, और नेक्स्ट आपके ऑस्ट्रेलिया को करेगा। तो डेफिनेटली यहाँ पर भी हमें थोड़ा सा एक बैलेंस्ड इश्यूज को लेकर चलना होगा और इन दोनों कंट्रीज के ऊपर इंडियन कॉन्फिडेंस को इंक्रीज करने की ज़रूरत है, तब ये प्रॉब्लम्स आपके सॉल्व हो सकती है, तभी हमारा क्वाड क्या है थोड़ा सा स्ट्रेंथन हो सकता है।
क्योंकि for India the time of ambivalence is over. अब हम थोड़ा सा न्यूट्रल नहीं रह सकते हैं। While preparing to fight its own battle with determination, it is a time for India to seek external balances. अब हम एम्बीवैलेंस नहीं रह सकते हैं, सभी चीज़ों को बैलेंस करके नहीं चल सकते हैं, तो अभी थोड़ा सा हमें एक्सटर्नल बैलेंस की ज़रूरत होगी, जिसमें यूएसए और क्वाड हमारी काफ़ी हेल्पफुल हेल्प कर सकते हैं। तो खासकर मैरीटाइम सिक्योरिटी में हमें काफ़ी कोशिश करने की ज़रूरत होगी, क्योंकि देखिए चाइनीज़ एग्रीशन बहुत बढ़ चुका है। Two ocean policy, salami slice technique, यहाँ पर आपके जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है बहुत ज़्यादा आपके चाइनीज एग्रेशन बढ़ चुका है। तो इंडिया को नीड है एक broad based Indo Pacific concord की। हमें एक इंडो पैसिफिक रीजन में एक कोई बड़ी सी ट्रीटी करनी होगी, एक बड़ा सा आपके समझौते करने की जरूरत है। India need a Indo Pacific concord, जहां पर आपके जो चाइना के अगेंस्ट हैं और अपनी प्रॉस्पेरिटी के लिए डेवलपमेंट चाहते हैं, that means आपके इंडिया के जैसे ही लाइक माइंडेड रीजनल कंट्रीज की डेमोक्रेसीज की हमें जरूरत है। But it should be not as an Asian NATO, है ना। ये नाटो जो कि एक मिलिट्री ऑर्गेनाइजेशन थी, नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि जब कोल्ड वॉर आया था तो आपके उस टाइम पर आपके दो अलायंसेस बने थे after second world war. One is Warsaw Pact जो कि यूएसएसआर के डोमेन में था, और सेकंड वन इज नाटो जो कि यूएसए के डोमेन में था। तो हमें नाटो जैसा नहीं चाहिए क्योंकि कोई एशियन नाटो बन जाए, वो नहीं होना चाहिए। But there should be a organisation where with maritime security charger, charter which has no offensive और प्रोएक्टिव कॉनोटेशंस। तो एटलीस्ट हमारे कुछ मैरीटाइम चार्टर्स होने चाहिए जिसे ये सभी कंट्री मिलकर आपके इंडो पैसिफिक कॉनकॉर्ड में फुलफिल करें। तो ये सभी चीजें आपके पास होनी चाहिए। तो इन चीजों पर थोड़ा सा हमें ध्यान देना होगा। फिर देखिए आपके क्वाड और मालाबार जो हैं वो एक ऐसी लोकेशन को क्रिएट करते हैं जहां पर हम अपने इश्यूज को इंक्रीज कर सकते हैं। बट यहां पर हमारे क्वाड हो, मालाबार, मालाबार सिक्योरिटीज के इश्यूज हो, हमारे पूरा इंडो पैसिफिक रीजन में हमें सिक्योरिटी को बढ़ाना हो तो हमें कोई एक फिक्स प्लेस की ज़रूरत है, लाइक पोर्ट ब्लेयर या फिर कोई और एक ऐसा एरिया हो जहां पर टाइम टू टाइम बेसिस पर मैरीटाइम सिक्योरिटीज को लेकर मीटिंग्स होती रहें, मैरीटाइम सिक्योरिटी को कैसे और स्ट्रेंथन किया जा सकता है उस पर हम एक स्ट्रक्चर्ड और स्किल्ड पार्टिसिपेशन कर सके। और कल को कोई ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस होती है, कोई डिजास्टर मैनेजमेंट की ज़रूरत होती है या फिर कोई नॉन ट्रेडिशनल थ्रेट होता है, तो इन सभी चीज़ों पर हम इजीली रेस्क्यू मिशंस को एक दूसरे कंट्रीज आपके एक दूसरे की हेल्प कर सकें, तो इसके लिए कोई परमानेंट पॉइंट की हमें ज़रूरत है। तो ये हमारे it is very very good good order at sea. तो हमारा जो सी है, ओशियन है, वो आपके एक सही ऑर्डर में चलने के लिए हमें कुछ ऐसे पोर्ट की कोई लाइक पोर्ट ब्लेयर हो सकता है जहां पर जो कि एक सेंट्रल लोकेशन हो जहां पर सारी कंट्रीज आएँ, प्रॉपर स्ट्रक्चराइज करें मैरीटाइम सिक्योरिटी को, डेफिनेट आपके time time period time time पर आपके मीटिंग्स करें, स्किल्स डेवलप करें, कोई ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हो, डिजास्टर हो तो वहाँ पर आपके हेल्प कर सके। तो इस तरीके के हमें थोड़ा सा एक फिक्स डेफिनेटिव स्टेटस को प्राप्त करने की ज़रूरत हो जाती है। तो एक फिक्स डेफिनेटिव स्टेटस हमारे पास होना चाहिए। ओके गाइस, तो ये हमें मैरीटाइम सिक्योरिटी में करना होगा। फिर देखिए हमारे एक आर्टिकल है सेंटर्स ब्यूरो। देखो सीबीआई, सीबीआई वैसे भी बहुत ज़्यादा विवादों में रहता है क्योंकि ये कि दिल्ली स्पेशल पावर्स एक्ट के थ्रू बना था और बहुत सारे स्टेट्स सीबीआई इन्वेस्टिगेशन के लिए मना कर रहे हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल अभी अभी महाराष्ट्र ने सीबीआई इन्वेस्टिगेशन को रोक दिया है, उसे मना कर दिया है कि सीबीआई हमारे एरिया में आपके इन्वेस्टिगेशन नहीं कर सकती। सेम ऐसा नहीं है कि सीबीआई के अंदर आपके ये इशू पहली बार आया है, महाराष्ट्र ने किया है, इससे पहले आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल और छत्तीसगढ़ जो हैं उन्होंने भी, उन्हें भी सीबीआई के ऊपर विश्वास नहीं था और उन्होंने भी आपके मीटिंग्स जो भी आपके इन्वेस्टिगेशन से उसके अगेंस्ट बातें की थी। तो इसीलिए कई कई बार क्या होता है, सीबीआई अपना बहुत ज़्यादा इनएफेक्टिव हो जाता है। इसीलिए एक जार्गन है जो सीबीआई के लिए काफ़ी फेमस है और वो है केज्ड पैरेट। क्या है ये? एक ऐसा तोता है जो कि हमारे पिंजरे में बंद है, तो इसे आपके केज्ड पैरेट भी कहा जाता है। अब इसकी सिचुएशन को हमें थोड़ा सा और इम्प्रूव करना है तो यहाँ पर कुछ क्लैरिफिकेशन की ज़रूरत है और सबसे ज़्यादा ज़रूरत है फेडरल आपके कॉपरेटिव फेडरलिज्म की। अगर कॉपरेटिव फेडरलिज्म नहीं होगा तो सीबीआई हमेशा आपका केज्ड पैरेट यानी कि पिंजरे में ही रहेगा। पर देखो ये तो हमेशा श्योर है कि जब भी स्टेट हो सेंटर हो तो कुछ ना कुछ इश्यूज चलते रहेंगे और सीबीआई की हालत आपके एक केज्ड पैरेट की तरह ही रहेगी। बट सीबीआई अगर चाहे तो थोड़ा सा स्ट्रक्चरल चेंजेस कर कर खुद ये डिसाइड कर सकता है कि वो जो केज्ड पैरेट होगा तो उसका पिंजरा कैसा होगा, यानी कि टर्म्स एंड कंडीशन कैसी होंगी और किस तरीके से वो परफॉर्म करेगा। तो it should should be definitive. तो एटलीस्ट हम क्या कर सकते हैं, कुछ ऐसे लॉज बना सकते हैं कि किन किन केसेस के अंदर स्टेट्स में इन्वेस्टिगेशन सीबीआई कर सकता है, क्या प्रोसीजर्स हो सकते हैं, क्या उसके अटोनॉमी एंड फ्रीडम होंगे, तो इसे हम थोड़ा सा डिफाइन कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पर केज्ड पैरेट की तरह ही आपका सीबीआई रह जाने वाला है। तो there is a need of कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, जो कि अब दिखती, अब धीरे धीरे कम होती जा रही है। चलिए गाइस, फिर एक आर्टिकल है आपके यहाँ पर। अभी क्या है, डोनाल्ड ट्रंप ने एक डिबेट में इंडिया की एयर को फिल्दी एयर किया कहा। इसका मतलब यहाँ पर चाहे जोई बाइडेन आए इलेक्शन जीतकर या फिर डोनाल्ड ट्रंप आए, तो वो फिल्दी एयर वाले जो इशू है वो थोड़े से ट्विटर हैंडल्स में और आपकी सोशल मीडिया में काफ़ी बढ़ गए। तो देखिए यहाँ पर आपके कोई भी आए, चाहे जो बाइडेन आपके इलेक्शन जीते या डोनाल्ड ट्रंप जीते, क्लाइमेट चेंज के सिचुएशंस के अंदर कंडीशन एज इट इज रहने वाली है। अभी भी अमेरिका चाहेगा, चाहे दोनों में से कोई भी जीते आपके, कि क्लाइमेट चेंज का एक बड़ा पार्ट, एक बड़ी रेस्पॉन्सिबिलिटी इंडिया फुलफिल करे। माना कि हम डेवलपिंग कंट्रीज हैं, माना कि हमारे यहाँ पर इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन बहुत लेट हुआ जिसे हम कहते हैं, और पेरिस क्लाइमेट डील के अंदर हमने आपके नेशनली डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशंस की भी बात की है, बट उसके अगेंस्ट हैं आपके अमेरिका। तो चाहे कोई भी जीते, डेफिनेटली क्लाइमेट चेंज के पॉइंट ऑफ व्यू पर अमेरिका अपनी जो रेस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो अदर कंट्रीज पर डालेगा, और स्पेशली इंडिया, चाइना और रशिया पर। तो इंडिया, चाइना और रशिया जो हैं यहाँ पर आपके इश्यूज ये एज इट इज रहने वाले हैं। तो ये सारी चीज़ें इसमें की गई हैं। फिर एक आर्टिकल है हमारे पास, फ्रीइंग द फार्मर। देखिए फार्मर बिल वापस बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रहे हैं, पंजाब एक नया बिल लेकर आ चुका है। तो यहाँ पर इस आर्टिकल में बताया गया है कि हमारे पास जो तीन बिल आए थे एग्रीकल्चर रिफॉर्म के, जिसमें आपके एक था farmers produce trading and commerce act 2020, तो इसे थोड़ा सा मिस इंटरप्रेट किया गया है। ये फार्मर्स की फ्रीडम को इंक्रीज कर रहा है। लाइक एपीएमसी मंडीज का अगर डीरेगुलेशन होता है, किसान आपके मंडी के बाहर आपके प्राइसेस को, गुड्स एंड कमोडिटीज को बेच रहे हैं, तो उसे एक तरीके से इनकम ही बढ़ेगी आपके फार्मर्स की। और ऐसा नहीं है कि इसे इंडिया पहली बार कर रहा है, कुछ स्टेट्स हैं आपके जो ऑलरेडी इसे कर चुके हैं। तो इन्हीं सब चीज़ों पे बात हुई है। तो लेट्स सी गाइस, तो देखिए यहाँ पर आपके the farmers produce trading and the farmers produce trading and commerce act 2020 FPTC act, यहाँ पर गवर्नमेंट ने जो ये बिल्स प्रोड्यूस किए हैं उसके रिगार्डिंग आपके स्टेट्स में, नेशन में कुछ मिस इंफॉर्मेशन हैं, कुछ आपके मिसकंसेप्शन हैं। स्पेशली आपके हमें थोड़ा सा इसका, इन सभी फॉर्म बिल्स का बैकग्राउंड समझने की जरूरत होगी। यहाँ पर आपके जो भी बैकग्राउंड है, जो एक बहुत ही अच्छा रिफॉर्म बताया गया है, जैसे कि आप देख सकते हो कि नाइनटीन सिक्सटीज से हमारे यहाँ पर काफ़ी सारे एफर्ट्स हो रहे हैं, खासकर एपीएमसी मंडीज के रेगुलेशन को कम करने के लिए। ऐसा नहीं है कि पहली बार इस बिल ने आकर आपके एपीएमसी मंडीज को डीरेगुलेट किया है, पहले से आपके काफ़ी ट्रायल हो रहे हैं। क्योंकि देखो एपीएमसी मंडीज में क्या होता है, थोड़ा सा करप्शंस भी ऑफिसर्स का बढ़ जाता है। दूसरी बात यह है कि बीच में जो मिडिल मैन होते हैं, जो कि आढ़तिया कहलाते हैं, जो आपके किसानों से पैसा गुड्स एंड कमोडिटीज को खरीदते हैं और फिर उसके बाद में आपके किसी बिग सेलर को बेच देते हैं। तो बीच में जो आपके आढ़तिया होते हैं, जो मिडिल मैन होता है, उनका सबसे ज़्यादा प्रॉफिट होता है। तो डेफिनेटली एपीएमसी मंडी के जो रेगुलेशन है इसे कम करने के लिए ऑलरेडी बहुत सारे स्टेट्स ने कोशिश की है और किया भी है। जैसे कि all states except Kerala, Jammu and Kashmir and Manipur enacted such law. केवल केरला, जे एंड के और मणिपुर के अलावा जितने भी स्टेट्स हैं वो कहीं ना कहीं कम या ज़्यादा आपके कुछ इस टाइप के लॉज को ऑलरेडी डाल चुके हैं, ऑलरेडी इंप्रूव कर चुके हैं। बिकॉज एपीएमसी मंडीज के एक्सेसिव रेगुलेशन की वजह से मेल प्रैक्टिसेस काफ़ी इंक्रीज हो रही थी और आपके मेल प्रैक्टिसेस इतनी ज़्यादा इंक्रीज हो चुकी थी कि करप्शन काफ़ी इंक्रीज हो रहे हैं, आड़तिया को काफ़ी प्रॉफिट हो रहा है और बीच में किसान और कंज्यूमर दोनों का नुकसान हो रहा था। तो ये ऑलरेडी आपके चीज़ें चेंज की जा रही थी, तो it is not a first time. साथ साथ आपके ये जो आपके F, F P T C act है, ये फार्मर्स को फ्रीडम देगा जहां पर वो अपने कंट्री के किसी भी प्लेस में अपने प्रोडक्ट्स को बेच सकते हैं, तो वो एक बहुत ज़्यादा फायदा हो जाएगा। और साथ-साथ डेयरी प्रोडक्ट्स जो इंक्लूड नहीं थे तो मिल्क और वगैरह को भी आपके आसानी से कहीं पर भी बेचा जा सकता है। साथ-साथ आपके जो इलेक्ट्रॉनिक नेशनल एग्रीकल्चर मार्केट है उसका भी सही यूज होगा, क्योंकि जितने भी इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म्स हैं, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स हैं एग्रीकल्चर ट्रेड से रिलेटेड, वो अब और ज़्यादा प्रमोट होने वाले हैं और फार्मर्स को एक बड़ी चॉइस मिलेगी जिसमें वो अपने प्रोडक्ट्स को बेच सकते हैं। तो यहाँ पर आपके पहले क्या होता था कि आपके एक मार्केट फी ली जाती थी एपीएमसी मंडीज को लेकर, और वो फीस आपके किसानों को देनी पड़ रही थी, जो कि गलत था। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो एपीएमसी मंडीज जो होती हैं, it will depend on the treatment meted out to the mandis and the charges levies in there. तो यहाँ पर क्या होता है, 25 स्टेट्स में आपके ये नियम कायदे कानून हैं जहां पर एक मार्केट फीस ली जाती है और वो आपके पंजाब हरियाणा जैसे स्टेट में से तो 8.5% तक हो जाती है। वैसे जो अभी आपके रिसर्च आई है और जितनी भी आपके well known farmer produce organisation से, उन्होंने ये कहा कि अगर मंडी को मेंटेन भी करना चाहिए तो मैक्सिमम डेढ़ परसेंट आपके मार्केट फी होनी चाहिए, 1.5%। बट आपके पंजाब हरियाणा जैसी जो मंडी है वो 8.5% तक भी मार्केट फीस को चार्ज करती है, जो कि गलत है। तो उसे भी हटना चाहिए, क्योंकि जैसे ही हमारा बिल आएगा तो यहाँ पर आपके 25 स्टेट के अंदर किसी भी मंडी में कोई भी कमीशन नहीं लिया जाएगा अंडर द एक्ट। और खासकर जितनी भी नोटिफाई आपके नोटिफाइड क्रॉप्स हैं उनमें 12 राज्यों की 25 से ज्यादा मंडियों के अंदर कोई कमीशन, कोई प्राइस नहीं लिया जाएगा। तो definitely it is a freedom of farmers. साथ साथ आपके कुछ सर्विस चार्जेस लिए जाते हैं मंडियों में, मंडी फीस के अंदर मेजर क्रॉप्स पर, जो कि आपके 0 से लेकर 1% तक होंगे 9 स्टेट्स के अंदर। तो जहां पर आपके 8% तक मार्केट फी देनी पड़ती थी, वहां पर 0 टू 1% की रेंज में मार्केट फीस हो सकती है, वो होगी आपके 9 स्टेट्स में। और आपके 2% ये हो सकती है एमपी में और त्रिपुरा में। तो यहां पर आप कह सकते हो कि किसी भी तरीके से कोई भी नुकसान फार्मर्स को नहीं होगा, होगा तो यहां पर सिर्फ और सिर्फ आपके बेनिफिट ही होगा। बट प्रॉब्लम क्या है, हमारे जो फार्मर्स हैं वो हैं थोड़े सीधे साधे, और बीच में जो मिडिल मैन है, आड़तियां हैं, वो आपके पूरे अपने प्रॉफिट के लिए कई स्टेट्स में फार्मर्स को थोड़ा सा भड़का रहे हैं, बरगला रहे हैं, तो वो सारे इश्यूज हो रहे हैं। दूसरा, हमारे कुछ ऐसे स्टेट्स भी हैं जैसे कि आंध्रा, हिमाचल, महाराष्ट्र और तेलंगाना, जहां पर आपके सर्विस चार्ज आपके 1% है, जो भी टोटल वैल्यू ऑफ प्रोड्यूस होती है वहां पर आपके 1% आपके टोटल सर्विस चार्ज है। और जो आपके कमीशन है बीच में आड़तियों का, वो 1% से लेकर 2% तक भी जाता है। उत्तराखंड भी इसी कैटेगरी में आ जाता है। वहीं पर आपके कर्नाटका भी जो है वहां पर टोटल चार्जेस 3.5% हो जाते हैं। तो इन स्टेट्स को कोई इतना प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि ज़्यादा यहाँ पर बीच में जो आड़तियों का कमीशन है वो चेंज नहीं हो रहा। बट हमारे यहाँ कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जैसे कि पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात, अरुणाचल प्रदेश, वेस्ट बंगाल और यूपी, जहां पर टोटल जो चार्जेस है वो 8.5% तक है, 5% से लेकर 8.5% तक है। तो डेफिनेटली यहां पर आपके तो डेफिनेटली यहां पर आपके काफी ज्यादा नुकसान इनको, इन स्टेट्स को देखने को मिलेगा। और हरियाणा में भी कुछ ऐसा ही हाल है। तो यहाँ पर बीच में जो मिडिल मैन का कमीशन है वो काफी खत्म हो जाने वाला है। तो ये नेगेटिव आउटपुट होगा इनके लिए, इसीलिए ये स्टेट्स ज्यादा आपके एजिटेशंस वगैरह कर रहे हैं। क्या हुआ श्रीवास्तव सर, 2 दिनों से पीडीएफ नहीं मिला?
पीडीएफ देखो, कल का पीडीएफ आपको दिया गया, कल नहीं 22 अक्टूबर का आपको पीडीएफ मिला था, पर कल का पीडीएफ आपको नहीं दिया गया है, तो अभी आपको पीडीएफ दे दिया जाएगा कल का भी और आज का भी, ठीक है। तो आपको आज का और कल का दोनों का पीडीएफ मिल जाएगा, है ना। कल वाला पीडीएफ मिस हो गया था, बाकी 22 अक्टूबर का पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप at the rate Unacademy S K Sharma पर मिल गया था 22 वाला। पर फिर भी आप कह रहे हो तो चलो 22, 23 और 24 तीनों का पीडीएफ वापस डाल देंगे, ठीक है। चलिए, तो देखिए यहाँ पर क्या होगा, आपके जो अनजस्टिफाइड चार्जेस हैं, जो मेल प्रैक्टिस हैं आपके, उन सभी को ये हमारा नियम चेंज कर देगा। और मार्केट को क्या होगा, इस तरीके से जो डीरेगुलेशन है, जो आपके रेगुलेशंस को हटाया जा रहा है एपीएमसी मंडी से, उससे फायदा क्या होगा, हमारे एपीएमसी मंडीज अब थोड़ा सा कॉम्पिटिटिव हो जाएंगी, तो वो कॉम्पिटिटिव होने का फायदा हमें देखने को मिल जाएगा। और जैसा कि आपके मंडी के ऑफिशियल्स ने रिवील किया है कि मैक्सिमम 1.5% जो टोटल चार्ज होगा including commission rate plus service charges, वो सफिशिएंट होगा 1.5%। अभी नॉर्मली मंडीज ले रही हैं 3 टू 3.5% और कुछ मंडीज तो 5 टू 8.5% तक ले रही हैं। तो डेफिनेटली फायदा किसका हुआ, फार्मर्स का ही ज्यादा फायदा यहाँ पर होने वाला है। तो ये सारी चीजें आपके बताई गई हैं। तो इस तरीके से ये जो नया आपके एक्ट है ये ट्रू नेचर ऑफ कॉम्पिटिटिवनेस को रखता है। तो एक ट्रू कॉम्पिटिटिव स्पिरिट के साथ में आपके मार्केट में चीजें होंगी। तो ये सारी चीजें आपके बताई गई हैं, which is very very useful. Okay guys, तो ये चीजें ध्यान रखिएगा। चलिए फिर हमारे पास एक आर्टिकल आया है जो कि लॉकडाउन के बारे में है। और देखो लॉकडाउन के बारे में तो आप सभी को पता ही होगा। लॉकडाउन के अंदर इस आर्टिकल में सिर्फ यही चीज़ें की गई हैं कि बहुत सारी कंट्रीज़ के अंदर लॉकडाउन लगाया गया, इंडिया में भी लगाया गया, पर उसका जितना पॉजिटिव इम्पैक्ट सोचा जा रहा था वो नहीं मिला है positive impact. As it is corona के इश्यूज वैसे ही चल रहे हैं, उसी रेट से रिकवरी हो रही है। तो एक तरीके से आपके लॉकडाउन को लगाने से हमने इकोनॉमी और कुछ अदर सेक्टर्स में इश्यूज को बढ़ा दिया है। बाकी ओवरऑल कोई ऐसा ज़्यादा इम्पैक्ट हमें देखने को नहीं मिल रहा, क्योंकि हमारे जितने भी आउटकम्स थे कि कोरोना का ट्रेंड इस तरीके से जाएगा, उस तरीके से जाएगा, कोरोना का ये नेचर है, वो सारे आउटकम्स आपके गलत साबित हो रहे हैं। बिकॉज कोरोना के अंदर बहुत ज़्यादा वेरिएबिलिटी है, वर्सेलिटी है, तो ये बार बार कुछ चीज़ें चेंज करता रहता है। तो जितनी भी पॉलिसीज़ आपके बनाई गई, ना सिर्फ इंडिया बल्कि अदर कंट्रीज में, वो कम या ज़्यादा फेलियर की तरफ ही दिखाई जा रही। तो lockdown are non don't work, तो यही सारी चीज़ें इसमें कही गई हैं। तो I think it is not that much useful for our exam point of view. फिर देखिए हमारे गवर्नमेंट ने क्या किया है। हमारे गवर्नमेंट ने आपके 6000 करोड़ रुपए 16 स्टेट्स और 2 केंद्र शासित प्रदेश यूटीज को दे दिए हैं।
जैसा कि आपके जीएसटी कंपेंसेशन की बात हुई थी, सेंट्रल गवर्नमेंट ने कहा था कि आपके 1.1 लाख करोड़ सेंट्रल गवर्नमेंट उधार लेकर स्टेट्स को देगी। तो यहाँ पर 6000 करोड़ 16 स्टेट्स को दिए गए हैं और दो यूनियन टेरिटरीज को दिए गए। इनमें से स्टेट्स हैं आपके Maharashtra, Gujarat, Karnataka, Himachal, Bihar, Goa, Assam, UP, Delhi and J and K, जिनको ये दिया गया है। यहाँ पर जो इंटरेस्ट रेट होगा वो 5.19% होगा और यही इंटरेस्ट रेट आगे भी अप्लाई किया जाएगा। तो ओवरऑल अब क्या है, गवर्नमेंट जीएसटी कंपनसेशन को फुलफिल कर रही है ताकि ओवरऑल आपका जो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म है उसे थोड़ा सा सुधारा जा सके, सेंटर और स्टेट आपके नॉर्मली वर्क कर सके, साथ साथ आपके स्टेट गवर्नमेंट्स के पास में अगर पैसा आता है तो भी वो भी इन्वेस्टमेंट और डेवलपमेंट पर ध्यान दे सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें अब आपकी की जाएंगी, बट ओवरऑल अभी भी इशू वहीं का वहीं बना हुआ है। टोटल सभी कंपनसेशंस को मिलाकर सेंट्रल गवर्नमेंट को 2.35 लाख करोड़ स्टेट्स को देने चाहिए थे, बट गवर्नमेंट अभी ओनली 1.1 लाख करोड़ दे रही है, जिसकी शुरुआत हो चुकी है। फिर देखिए यहाँ पर अभी आपके आरबीआई के मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई और आरबीआई ने मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के मीटिंग में ये माना है कि हमें वापस जो हमारी जीडीपी जा चुकी है, हमारी जीडीपी जो कम हो चुकी है, उसे रिगेन करने में टाइम लगेगा, कम से कम तीन से चार क्वार्टर, तीन से चार क्वार्टर यानी कि कम से कम आपके हमारा 9 से 12 महीने हमें लगने वाले हैं वापस सही ट्रैक पर आने के लिए, और जो हमारी ग्रोथ रेट थी उसे अचीव करने में हमें और भी टाइम लगेगा। तो अगर इंडिया को ट्रू फाइनेंशियल स्टेबिलिटी की ज़रूरत है तो हमें कम से कम 2022-23 तक वेट करना होगा, जब हम कह सकते हैं कि थोड़ा सा फाइनेंशियली स्टेबल रहेंगे। तो नेक्स्ट 2 इयर्स 2021 एंड 2022 काफ़ी ज़्यादा अनस्टेबिलिटी और अनसर्टेनिटी वाले रहेंगे, बट डे बाय डे हम इम्प्रूव करते रहेंगे। तो ये सारी चीज़ें आपके बताई गई हैं, बिकॉज जो इन्फ्लेशन रेट्स आपके बढ़ रही हैं उसके पीछे रेपो रेट कट्स और कुछ मॉनेटरी पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट्स भी बताए गए। तो these are the all things जो कि यहाँ पर आपके कही गई हैं। तो okay guys, this is all from my side. तो thank you to everyone guys. Remember that you if you want to join Unacademy then you can use my referral code SSLIVE। और इस लेक्चर का जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिलेगा, और टेलीग्राम ग्रुप आप सर्च कर सकते हो at the rate Unacademy S K Sharma के नाम से। Within 1 और 2 hour you will get all the PDFs of that session. कल का भी मिल जाएगा और आज का भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो thank you to all of you guys, happy learning to all of you and let's crack it.